Sonnie's Edge. भविष्य का लंदन, जो बहुत विकसित और एडवांस होता है, वहीं उसकी कुछ पुरानी और बदनाम गलियाँ भी मौजूद थीं, जहाँ किसी भी तरह का कोई कानून लागू ही नहीं होता। इसलिए वहाँ लोग अपने मनोरंजन के लिए एक ज़बरदस्त अंडरग्राउंड बीस्ट फाइट देखने और उस पर शर्त लगाने के लिए आते हैं। यहाँ एक बहुत ही अनोखी फाइट होती है, क्योंकि इसमें इंसान की जगह उनके दानव, जो दिमागी तौर पर अपने मालिक से कनेक्ट होते थे, वो लड़ते थे, जिसमें मालिक पायलट होता था और दानव होस्ट। ऐसे ही एक पायलट थी सोनी। वो अपने दोस्तों के साथ अपना कंटेनर लेकर उस जगह पहुँचती है। उस जगह का मालिक डीको के साथ उसके गार्ड्स और एक लड़की आती है। डीको उसके दानव को देखने के लिए उसके वाटर चैम्बर की लाइट को ऑन करता है, जिसको देखकर वो कहता है, वाह, क्या शानदार नर है। तभी सोनी उससे कहती है, ये फीमेल है। तो डीको उसको एक ऑफ़र देता है कि अगर वो आज की फाइट हार जाए तो। सोनी उसकी इस बात से साफ़ इनकार कर देती है और कहती है, मैं ना कभी झुकती हूँ और ना कभी हारती हूँ। तो डीको उससे पूछता है कि ऐसा क्या है तुम्हारे अंदर? वो कहती है, मैं सबसे अलग हूँ, क्योंकि किसी भी दूसरी टीम के पास फीमेल पायलट नहीं है। तभी डीको उससे कहता है तो ये है तुम्हारी खासियत। फिर सोनी का साथी डीको से कहता है, इसने आज तक जितनी भी फाइट करी है, ये सभी जीती है, ये अनडिफीटेड है। तभी डीको उसको हारने के लिए पाँच लाख डॉलर का ऑफ़र करता है। फिर भी सोनी मना कर देती है। तो डीको गुस्से से कहता है, मैं तुमको एक हार के इतने पैसे दे रहा हूँ जो तुम कभी अपनी पूरी ज़िंदगी जीत नहीं सकती। तभी सोनी की साथी इरवाना डीको को बताती है कि असल में आज से ठीक एक साल पहले सोनी का कुछ गुंडों ने यौन उत्पीड़न किया और उसके बाद भी वो लोग नहीं रुके। उन सबने मिलकर उसके पूरे शरीर पर चाकुओं से इतने जख्म बना दिए जो वो खुद भी कभी नहीं गिन पाई। और जिस दर्द से वो गुजरी है और जो बेइज्जती उसके दिल और दिमाग में बस चुकी है, वो उसको कभी भुला नहीं सकती। और तुम उसके दर्द को कभी समझ नहीं सकते, क्योंकि ये लड़ाई किसी मान सम्मान के लिए नहीं लड़ती और पैसे के लिए तो बिल्कुल भी नहीं। वो लड़ती है सिर्फ़ अपना बदला लेने के लिए। डीको उसकी बात सुनकर उससे कहता है कि अगर ऐसी बात है तो मैं उस पर कोई दबाव नहीं डालूँगा। फिर वो तीनों फाइटिंग रिंग में पहुँचते हैं। वहाँ पहुँचते ही सोनी का प्रतिद्वंदी सोनी को चैलेंज करता है। वैस सोनी को उसके दानव से लिंक कर देता है और सोनी ध्यान मुद्रा में बैठ जाती है। उसके दानव का चैम्बर खुलता है और वो रिंग में पहुँचता है। उसका नाम है खानीवोर। वो दानव दिखने में ऐसा था जैसे रेप्टाइल और वो हाइब्रिड हो या जैसे कोई रेप्टाइल एलियन। फिर वहाँ दूसरा दानव आता है। उसका नाम है टर्बो रैप्टर। वो दिखने में क्लैश ऑफ़ टाइटंस के क्रैकन जैसा दिखता है और दोनों में फाइट शुरू होती है। सोनी का दानव सामने वाले पर तेज़ी से वार करता हुआ उसको सामने वाली दीवार पर दे मारता है।
लेकिन तभी वो दानव खानीवोर की पूंछ पकड़कर दीवार पर उसको दे मारता है। अब खानीवोर अपनी पूंछ को पांच हिस्से में बांट लेती है और टर्बोरैप्टर के शरीर में भाले जैसा घुसा देती है। उसको नीचे गिराकर उसका हाथ उखाड़ देती है। तभी टर्बोरैप्टर अपने उस हाथ की एक हड्डी को ऐसे बाहर निकालता है जैसे कोई विशाल चाकू हो और वो उससे खानीवोर की पूंछ काट देता है और पूरा का पूरा चाकू उसके पेट में घुसा देता है। अब खानीवोर की हार और मौत निश्चित थी, लेकिन तभी खानीवोर टर्बोरैप्टर को पकड़कर अपने सिर उसके सीने में घुसा देती है और टर्बोरैप्टर को मारकर फिर से अनडिफीटेड बनी रहती है। डीको सोनी की तरफ देखता है। सोनी अपने ध्यान में बैठी होती है। अब सोनी डीको के साथ आई लड़की को खानीवोर के चैम्बर की तरफ जाते देखती है। वो उसके पास जाती है और उससे पूछती है, तुम इतनी खूबसूरत हो और मासूम, पर डीको के साथ क्यों हो? वो कहती है, अपनी सुरक्षा के लिए। सोनी उससे पूछती है, क्या तुम्हारा दिल उसको छोड़ने का नहीं करता? वो कहती है, हमेशा करता है। तो सोनी उसको अपनी टीम में आने को कहती है, पर वो मना कर देती है। वो बताती है कि उसको सोनी से डर लगता है और उससे पूछती है, क्या तुमको डर नहीं लगता? सोनी उसके नजदीक आने लगती है और बताती है कि डर उसको भी लगता है, पर वो दिखाती नहीं। वो लड़की कहती है, सब वही देखते हैं जो आप दिखाना चाहते हैं, और कहकर अपने कपड़े उतारने लगती है। सोनी नजदीक आकर उसको किस करती है। तभी वो लड़की अपने नाखूनों को उसके चेहरे में सिर तक घुसा देती है और पीछे से डीको आता है और वो सोनी से पूछता है, क्या तुमको अब भी डर लग रहा है? सोनी जमीन पर पड़ी हुई बोलती है, काफी अच्छी चाल है। उसको बोलता देख वो लड़की लात मार मार कर सोनी का सिर फोड़ देती है। सिर फूटने के बाद भी सोनी फिर बोलती है, लेकिन ये काफी नहीं है, और उसी हालत में हंसने लगती है। डीको हैरान होकर उससे पूछता है, तुम कौन हो? तो सोनी कहती है कि वो रीढ़ की हड्डी से जुड़ी हुई एक बायोवेयर प्रोसेसर है। डीको कहता है कि इसका मतलब तुम वो नहीं हो। तभी सोनी की आवाज वहां के स्पीकर में से आने लगती है और वो बताती है, मेरे हादसे वाली रात इरवाना और वैस्को जब मैं मिली तो सिर्फ मेरा शरीर ही बचा था, लेकिन उन दरिंदों ने मेरा सर फोड़ दिया था। और डीको से कहती है, तुम मेरा एज मतलब मेरी खासियत जानना चाहते थे ना, तो सुनो, मैं जब भी फाइट करने जाती हूँ तो मैं सिर्फ अपनी जिंदगी के लिए लड़ती हूँ और मेरा ये डर ही मेरी खासियत है। तभी पीछे से खानीवोर सबसे पहले उस लड़की को मार देती है और फिर डीको को पकड़ लेती है। डीको बहुत डर जाता है तो वो उससे कहती है, वो डर मौत का डर है और क्या तुम अब उसको महसूस कर सकते हो? असल में खानीवोर कोई होस्ट नहीं थी, वो खुद सोनी थी, क्योंकि उसके साथियों ने उसके दिमाग को उसके अंदर ही रखकर बचा लिया था और सोनी का शरीर दूसरों को दिखाने के लिए सिर्फ चलता फिरता मांस का एक कलपुर्जा था। और कहानी यहीं खत्म हो जाती है। सब्सक्राइब करें।